नोड़ा के मारवा स्टूडियो के प्रांगण में तीन दीवसिय साथवा ग्लोबल फैशन एंड डिजाइन वीक के तीसरे दिन के पहले सत्र का आयोजन किया गया फूड फैस्टिवल से कारेकरम की शुरुआत करते हुए इसमें कहीं प्रकार की डिश का परदर्शन हुआ जिसके टेस्ट का कोई जवाब नहीं था कारेकरम के दूसरे होल में A.A.F.T.E. स्कूल ऑफ इंटीर डिजाइन स्टुडेंस द्वारा फणीचर एक्जिबिशन लगाया गया इतिहास से प्रेरित होकर इसमें कहीं देशों से प्रेर्णा ले गई इसमें क्यूबा, मोरको, पेरू, वेनिजुएला, कजाखस्ता, फीजी, साइप्रस, आइरलेंड आधी देशों से प्रेर्णा लेकर खुबसूरत परदर्शनी लगाये गई पैशन शो भी देखा, फ़निचर शो एक्जिबिशन देखी और उससे पहले एक फूट का भी डिस डिमन्स्ट्रेशन हुआ था पहली बात तो मुबारक एफटी को कि इन्होंने तीनों डिजाइन फील्स में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है पैशन शो वज एक्सिलेंट बहुत बढ़िया था, I think हमने छे, साथ डिजाइनर्स देखे, बहुत अच्छा शो है, और भी डिजाइनर्स आएंगे, जो हमने देखा बहुत बढ़िया था फनिचर के बारे में खासकर मैं बोलना चाहूंगा कि अलग अलग देशों से जो अलग फनिचर, पीसेज, कुर्सियां, टेबल, कॉंसोल, साइड रैक्स, बच्चों ने डिजाइन किये हैं, बहुत ही बढ़िया हैं और उन्होंने बहुत मेहनत किये हैं कि बाकी देशों मे करना चाहिए जो डिजाइन ट्रेंड्स हैं उनको फालो करना और इसको इंकोरड करना, इंडिया में बनाना और हर पीस को बहुत अच्छा बनाया गया है, जो हम कोशिश करेंगे कि और भीस को इंटरनाशनली भेजा जाए और एगशिश पेशिएंगे। क्यांच्ट सुनरबाफर नाया प्याइन अच्छी रच्छिश आफ ऑालो कि रचिशन ट्यूरोच को इजबाएंगे। कि पन्सकों अच्ट सूनरबाफर पालो कि अच्छिशन बुले प्ष़ाइन परिश्तय हैं इता एंट परेंगे। प्रजवलन के साथ फैशन शो की शुरुवात की गई डारेक्टर प्रोफेसर लितुलान ने सभी अतितिगन को फैस्टिवल बैस देकर सम्मानित किया सभी अतितिगन को पुस्तक भेट कर उनका स्वागत किया गया फैशन कभी भी इस दिन नहीं रहता फैशन ट्रेंडिंग बदलती रहती है अलग-अलग देशों की अलग-अलग परिधान है फैशन शो में अलग-अलग देशों की संस्क्रती से प्रभावित परिधानों को गोवीना आदी शानल थे बता जे की मोडल्स ने पूरे कॉंपिडेंस की साथ नाम पो किया और अलग-अलग देशों के डिजाइन कलेक्शन देख कर सभी गेस्ट ने खूब तारीव भी की डोक्टर संदीप मारवा ने सभी लोगों का शुक्रिया अदा किया और कहा फैशन क उन है व्यारा कुल पूरे की ने कि देख कर सकाथ किया खिल्ट ट्ट्रड आज गीच्ट तर्ट रटे जोज गोरे मोड़िड गोख सब्सक्त टाइं विछ ठान देख कर लोगों की अव्यारीज ट्यूशन प्रेशन ऑन देक्श इस भीच्ट इस सभीड यह व्यूर्वाु क्यात्र प्रट्ट थे प्रश्स थे डिशन र्लिश रहा चाहिए कि अधेन थार — झाल ट्रश थेवा प्रश प्रशब तो इसकाइ्ट में रहा जाया प्रश प्रश ट्रश्ट व् 0 शो इस लव पीस और यूनिटी थू आट और कल्चर और यह बिन अबल तो डिपेक्ट यह बिन अबल तो एक्स्प्रेस्ट यह थिए गया कामों की खूब प्रशंसा की साथ ही गैस्ट को मोडर्स और डिजाइनर के साथ कांट्री डोकुमेंट्स भी दिया गया कारिकरम में उपस्तित अधीधिन को मोमेंटो देकर समानत किया गया कारिकरम की समापन समारों में स्कूल और फैशन और या दिजाइन की डारेक्टर प्रोफेसर रितुलाल द्वारा भी अतीधिगन और स्टृरेंट का धन्यवाद गापन किया गया today's show was excellent the amount of professionalism the zeal of your students the creators the models it was outstanding once again thank you very much for inviting me here today I had a great time thank you what would I say about Sandeet Marva well you know it's very difficult to say things about a person who is institution himself so named Sandeet Marva says a lot for himself he is highly reputed he's highly recognized in the Indian society Indian society has recognized him tremendously and I am very glad that have such a good friend thank you three of us represent the Indian Institute of Interior Designers I think mr. sooth the chairman of our chapter explained in detail what what was good about the fashion show and what was great about the furniture something he missed out which I'd like to mention the tasteful food items from Serbia and Bosnia that you were you know privy to was fantastic the furniture pieces were superb unfortunately we did not have enough time to study the furniture pieces I'm sure we'll get another opportunity to come and talk to the designers young designers of these furniture pieces the furniture the fashion show of course was excellent beautiful as always well organized welcome well conducted we have seen a lot of creativity a lot of good designed furniture food food fashion everything was high level and I I'm privileged privileged to to witness development of this institution for last five years and every year every year year after year it was a higher level so which is a really fantastic result I congrats with dr. Marwa and all staff including you like generally I wish you all the best all of you thank you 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 you